आज हम बनाएंगे छेना जो हम बहुत सारी इंडियन मिठाईयों को बनाने में यूज करते हैं इसके लिए चाहिए हमें एक किलो दूद और एक नीम्बू का जूस हम दूद को अच्छी तरह से उबा लेंगे जब दूद अच्छी तरह से उबल जाए तो हम गैस को बंद कर देंगे और दूद को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे अब हम नीम्बू का जूस लेंगे और उसमें थोड़ा सा पानी मिलाएंगे ताकि वो थोड़ा सा डायलूट हो जाए उसके बाद हम दूद में थोड़ा थोड़ा करके नीम्बू का ये जूस मिलाएंगे और इसको मिक्स करेंगे अब आप देखेंगे कि दूद फटना शुरू हो जाएगा दूद का पानी अलग होने लग जाएगा और मिल्क सॉलिड अलग होने लग जाएंगे जब पानी का कलर ग्रीन ग्रीन सा हो जाए इसका मतलब छेना हो चुका है अब हम एक बड़ा बरतन लेंगे और उसके उपर एक स्ट्रेनर रखेंगे फिर उसके उपर एक क्लीन कोटन का कपड़ा रखेंगे और इस मिश्रन को उसके उपर डाल देंगे अब हम इस छेने का सारा पानी स्ट्रेन कर देंगे अब इस छेने को हम ठंडे पानी से अच्छी तरह से धो लेंगे ताकि इसका टेंपरेचर कम हो जाए और जो निम्बू का खटा फ्लेवर है वो भी इसके अंदर से निकल जाए अब हम इसका पानी अच्छी तरह से निचोड लेंगे और किसी भारी चीज से इसको दबा कर रख देंगे ताकि इसके अंदर का सारा पानी निकल जाए एक घंटे बाद आप देखेंगे कि छेना त्यार हो गया है अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब माई चैनल थैंक्स फर वाचिंग अगर आपको मेरी तो प्लीज बाद देखेंगे